यूट्यूबर अलविश यादाव और सिंगर फाजल पुरिया के खिलाफ, E.D. ने बड़ा एक्शन लिया है E.D. ने अलविश यादाव और सिंगर फाजल पुरिया की प्रॉपर्टी अट्वेच कर ली है E.D. के जाच में हुई कई एहम खुलासे के बाद से ये कारवाई हुई है E.D. को दिल्ली NCR में साथ से ज़्यादा पार्टी करने के सबुत मिले हैं और ज़्यादा जानकारी दे रहे हमारे समधाता अमित चौधरी दिल्ली NCR में आयोजित होने वाली देव पार्टियों के अंदर साप और उसके जहर का इस्तमाल करने के बाद कमाए गए पैसो को लेकर E.D. दौरा एल्विस यादाओ पर बड़ी कारवाई की गई है एल्विस यादाओ और सिंगर फाजल पुरिया की पोपर्टी को E.D. दौरा अटेज करने के दोरान E.D. ने तीन दौर की पूस्ताच जो है वो एल्विस यादाओ और सिंगर फाजल पुरिया से की थी इन तीन दौर की पूस्ताच में कई ऐसे सवाल थे जिनका मिलान नहीं हो पाया पिछले दिनों जाच में ये भी बात निकल कर सामने आई थी कि साप को वीडियो में लेकर जो गाना फिलमाया गया था उस गाने से इन लोगों को तकरीबन पचास लाक उर्पे की इंकम हुई थी और उस इंकम से बिजनोर में कोई पोपर्टी खरीदी गई थी तो बिजनोर में जिस पोपर्टी को खरीदा गया था उस पोपर्टी को भी अटेज कर लिया गया है गुरूग राम में इनके बैंक खातों को प्रीज कर दिया गया है जितनी भी संपत्ति और गाडियां इन पार्टियों के दोरान कमाये गई पैसे से अरजित की गई है उन सब को अब E.D. दुवारा अटेच कर लिया है इस एलविस यादव को 136 दिन की जाच के बाद गरपतार किया गया था और एलविस यादव सहीत कुल आठ लोग इस पूरे मामले में गरपतार हुए थे अब E.D. का जिस तरीके से अलविस यादव पर सिकंजा कस रहा है उसके बाद माना ये भी जा रहा है कि आने वाले दिनों में एलवी स्यादव और उसके अन्य करीबियों के खिलाब भी कड़ा सिकंजा कसा जा सकता है और मुश्किलें एलवी स्यादव की और ज्यादा बढ़ सकती हैं जिस तरीके से सुरुवाती जाच में नोड़ा पुलिस के तमाम तथे सामने आये थे उनी तथ्यों को आधार मानते हुए एडी द्वारा इस पूरी इन्वेस्टिकेशन को फिलाल किया जा रहा है वीडियो जनरली सिदाध गुपता के साथ अमित चोधरी नोड़ा